नमस्कार दोस्तों, पंजाब के अमरित सर जिल्ले में बियसेब हेड़क्वाटर में रविबार सुबा एक जवान ने मेस में ताबड तोड़ गोलियां बरसाई, फायरिंग में चार जवान की मौत हो गई, एक गंबी रूप से गहल है, वहीं फायरिंग करने वाले जवान न बियसेब हेड़क्वाटर के मेस में बटालियन 144 के जवान नास्ता कर रहे थे, इस दोरान बटालियन 144 के कौंश्टेपल सतप्पा गुस्ते में तमतमाते हुए आये और अंदाधुन फैरिंग करने लगे, बताया गया है कि सतप्पा डूटी को लेकर नाराज चल रहे थे, इस घटना से हेड़क्वाटर में हडका मच गया, मेस में गोलियन चला कर सतप्पा ने अपने चार सातियों को मौत के घाट उतार दिया, जबकि एक जवान राहुल गंबीर अवस्ता में घैल है, सतप्पा इतने पर भी नहीं रुका और अपनी सर्विस कमान लेकर मेस से ब अन्य जवान को आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया, सतप्पा ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया, गुरुनानक दीव अस्पताल में डॉक्टरों ने उन्हें मिर्त गोशित कर दिया, वही दूसरे गायल कॉंस्टेबल का इलाज अभी चल रहा है, जिसकी हालत नाज की तरह फैरिंग कर रहा था, जो भी उसके सामने आया, उसको भूनता गया, मेरे बेटे राहुल को भी गोली लग गई, मोके पर मिर्तक जवानों के परजन और बियस अब के आला अधिकारी पहुंच गये है, पुलिस ने भी मोके पर पहुंच कर जान सुरू कर दी है, फिल गया है, अधिकारियों के दोरे के बाद जवान को यहां से सिप्ट किया गया, वहीं सिप्ट करने के पीछे मीडिया के जमावडे का कारण बताया जा रहा है, सूत्रों के अनसार सरकारी अस्पताल में मीडिया इकटा है, इसलिए अधिकारियों ने गहल जवानों को नीजी उनकी आत्मा को भगवान सांती दे साथ ही इस मुश्किल गड़ी में उनके परिवार को दुख सेने की छमता दे जब तक सोरा चांद रहेंगे तब तक बीर बलिदानी जवान आपका नाम रहेगा तो दोस्तों वीडियो को अंदेखा ना करें उन बीर जवानों के लिए कमेंट बॉक्स में जैहिन जरूर लिखें अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक सेर करना ना भूलें आप से फिर मुलाकात होगी किसी नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जैहिन वंदी मातरम